इस question को देखो problem number 19 को आपसे कह रहा है कि if the momentum of a particle is double अगर किसी particle के momentum को double कर दोगे momentum को double कर दिया तो आपसे कह रहा है कि अगर momentum double हो रहा है तो बताओ उसकी d broccoli wavelength पर क्या फर्क पड़ेगा तो आप देखो कि जो wavelength होती है in terms of momentum वो होती है यह lambda is equal to h upon p मतलब एक तरहां से जो lambda है वो momentum के inversely proportional है अगर आप momentum को just double कर रहे हो मतलब एक तरहां से momentum को आप बढ़ा रहे हो तो momentum के बढ़ने से wavelength कहीं न कहीं decrease हो जाएगी अगर momentum को आप two times से बढ़ा रहे हो तो भाई wavelength जो है वो two times से घट जाएगी क्या हो जाएगी two times से reduce हो जाएगी घट जाएगी क्योंकि आपने मोमेंटम को double कर दिया तो wavelength हाफ हो जाएगी तो हाफ वाला option देख लो हाफ वाला option देख लो तो हाफ वाला option हो जाएगा कर दी 19 कर दी तो ये भी इसके पीछे भी एक लोजिक है ऐसे नहीं कि ये भी रटा रटाया हो कर दिया हर चीज के पीछे लोजिक होता